और पबजी में बिना मतलब के ठिलने का जो दुख होता है ना यार, बगैर किसी गलती के ठिलने का दुख यार वो अलग लेवल पे होता है। तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक बिरान न्यू पबजी दो मोबाइल गेम प्ले वीडियो में, जिसमें भरे हैं गलत सीन। आपको भी पता है यार ये अभी तक। और मैं अभी ज़ोर जा रहा हूँ और यहाँ पे भाई इतने गलत हो जाते सीन, मतलब सीमा एक पार हो जाती है और यार मुझे हाथापाई पे उतरना पड़ता है। मतलब पहले सब सही चल रहा होता है ना, सब आराम से लड़ रहे होते हैं, सब गोली चला रहे होते हैं, एक दूसरे की पेटी बना रहे होते हैं, लेकिन फिर कुछ गलत होता है और तुम्हारे भाई को हाथापाई पे उतरना पड़ता है। और मुझे अभी एसएलआर मिली है। अब जब उस बंदे पे मैंने अपनी पांच छह गोली बर्बाद की ना, मैं समझ गया यार मेरे निशाने कद्दू भी नहीं लगेंगे इस गन से। मैं बोला भैया नीचे उतर लो क्योंकि भाई बैक्टर पटका देते। और अभी मैं जा रहा हूं यार, ऐसे ला रही है, लेकिन रस फिर भी बोल दिया है तुम्हारे भाई ने यहाँ पे। और तैयार हो जाओ क्योंकि हाथापाई होने वाली है।
डीपी लेना है?
तो यहाँ पे देखो यार मेरी सारी की सारी गोलियां खत्म हो जाती है, है ना। मैं बोलता हूँ भैया अब क्या किया जाए, मतलब रिलोड करेगा वो भैया, एसएलआर इतना टाइम लगा देती है रिलोड में कि क्या ही बताऊं। वैसे एयूजी से फिर भी कम लगाती है मेरे ख्याल से, लेकिन हाँ टाइम बहुत लगता है। तो मैंने बोला भैया मुक्के निकालो, ऐसे काम नहीं चलेगा, ये बंदे ढीठ है, एम टू फोर है भाई पे, भाई पटका पुटका देंगे यार मेरे रिलोड तक, मुक्के निकालो। और हाथापाई करके भाई के मुंह मुंह में चार पांच मुक्के भरता हूं मैं, और भाई की पेटी बन चुकी है। और अब बाकी बंदों की बारी। और यहाँ पे ये पहले मुझे लगा था कि ये दो बंदे होंगे, बाद में पता चलता है भैया ये बॉट कतई डुओ वर्सेस स्क्वाड खेल रहे हैं, है ना। मतलब हम खेल रहे ठीक है यार, लेकिन बॉट भी डुओ वर्सेस स्क्वाड, और वो भी दोनों मिलके रस कर रहे थे आगे की तरफ। कमाल है भाई।
ओ भाई।
अब देखो गेम शुरू हुए हुए दो मिनट नहीं हुए तमीज से भाई को सांप बनना है। मतलब वो अलग बात है कि इन दो मिनटों में गलत सीन पहले से ही हो चुके हैं, और ये दूसरा गलत सीन भाई ऊपर सांप बन के बैठा है बंदा। मतलब कौन सोचेगा यार कंटेनरों के ऊपर भाई, मतलब कमाल है यार, बंदे कैंपिंग करते हैं लेकिन ये भाई सांप बन रखे हैं। तो मैं बोलता हूं देखो यार हीलिंग के नाम पे कद्दू भी कुछ नहीं है, और मुझे बहुत जल्दी है अपने बदला लेने की, है ना। वैसे मैं कोशिश करता हूँ हीलिंग ढूंढने की, लेकिन कुछ भी नहीं मिलता, तो मैं बोलता हूँ यार रस करो इस पे।
और यहाँ पे मेरे ख्याल से हम अकेले बंदे नहीं होते जिसपे हीलिंग के नाम पे कद्दू कुछ नहीं होता। मतलब ये बंदा काफ़ी जल्दी नॉक हो गया, अब डीपी ने कतई पेल के डैमेज दे दिया, या तो भाई पे हीलिंग नहीं थी। खैर यहाँ पे जॉर्ज खाली हो चुका होता है ना मतलब इसके भाई लोग किधर होते हैं, यार मैं पता लगाना भी नहीं चाहता था। मतलब पहले से ही सांप बनाए तो मैंने बोला यार इसकी सीधा पेटी बनाओ बिल्कुल। खैर इस बंदे को पेल दिया है, भाई की पेटी बन चुकी है और आपको पता है यार हम किधर जाने वाले हैं, जॉर्ज नहीं रोजोक की पहाड़ी पे। उसी के साथ देखो मैं रोजोक की पहाड़ी पे गया, वहाँ पे कोई बंदा नहीं। मेरे ख्याल से लूट के बंदे भग चुके थे क्योंकि यार रोजोक तो बंदे आते ही हैं, चाहे कुछ भी हो भाई, चाहे भैया करोड़ों किलोमीटर दूर हो रोजोक भैया बंदे पहुँचे हुए होते हैं। लेकिन हम मेरे ख्याल से काफी लेट हो गए थे, है ना, मतलब मुक्काबाजी हाथापाई पे उतर गया था मैं, तो शायद वहाँ पे लड़ते लड़ते काफी लेट हो चुकी थी। खैर उसके बाद देखो यहाँ पे आता हूँ मैं, यहाँ पे फ्लेयर मंगाई गई है और लाल जोन भी अपने थोपड़े के ऊपर बना है। मुझे नहीं पता क्यों यार, लेकिन पिछले कुछ दिनों से ना ये लाल जोन अपना पीछा ही नहीं छोड़ रहा है। तो देखो मैं आ गया हूं, मेरे ख्याल से इन्हें नहीं पता कि मैं इधर आ चुका हूं। और देखो यार जब बंदों को नहीं पता कि यार एक बंदा उनकी पेटी बनाने वाला है तो यार पेटी बेरहमी से बनती है। तो देखो यार आपने कई बार देखा होगा, सुना होगा ये बोलते हुए, शायद मैंने भी ये बोला था कि भैया अगर आप ऊपर में ड्रॉप वगैरह लूटने जा रहे हो तो यार एक समोक जरूर कर लेना, है ना। भाई ने बात मानी, लेकिन क्योंकि हमारे साथ हमेशा गलत सीन होते हैं भैया, लॉबी में कुछ ना कुछ गलत चलता ही है, तो भाई की समोक करने की वजह से पेटी बन गई। मतलब ये बंदा समोक की पिन खींचता है ऊपर और फेंक देता है, जो कि अब मेरे काम आ चुका है। लेकिन भाई को पिन फेंकते फेंकते, पिन क्यों, समोक फेंकते फेंकते यार क्या हो गया मुझे, समोक फेंकते फेंकते मैं पकड़ लेता हूं और भाई की सिर्फ इसलिए पेटी बनती है क्योंकि यार बंदा समोक करने के लिए बाहर आया कवर से, है ना। तो एक और चीज ऐड कर देते हैं यार, देखो समोक कर रहे हो तो कवर पे रह के करना, क्योंकि यार अब भैया पबजी में ऐसे सीन चल रहे हैं, अगर आपकी किस्मत कतई गलत चल रही है तो आप समोक करते हुए भी ठिल जाओगे। मतलब बेचारा अच्छा खासा कवर में बैठा था, लेकिन यार भाई को समोक करके ड्रॉप लूटना था और भाई ठिल गए। मेरे ख्याल से वो नंगा भगता ना ड्रॉप लूटने, तो शायद वो जिंदा रहता। खैर उसके बाद अपन लोग दोबारा से एक और फ्लेयर पे रस करते हैं, क्योंकि यार बंदे मिलते नहीं और यार ये मैच ना हद से ज्यादा जल्दी खत्म कर देते हैं हम लोग, पता नहीं कैसे, लेकिन हाँ पेल देते हैं सबको बहुत जल्दी।
आई डी उनकी। एक ने नॉक भी कर दी।
अब देखो, मैंने किसी और बंदे की मेहनत का किल चुराया, उसकी बात नहीं करेंगे। बात करते हैं लाल जोन की, भाई क्या गलत सीन है? क्यों मेरे ऊपर ही क्यों? मतलब ठीक है यहाँ बाकी बंदे भी हैं, लेकिन ज़्यादातर जहाँ पे भी मैं जाता हूँ भैया, लाल जोन अपने सर के ऊपर। और सही में अगर फटफुट जाए ना अपने ऊपर यार, बहुत गुस्सा टाइप आ जाएगा। खैर, यहाँ पे एक बंदे की किल चुरा चुका हूँ मैं, सामने समूह बन रखा है तो मैं सामने जाने वाला होता अपनी गाड़ी उठा के कि मेरे पे साइड से गोलियाँ पड़ती हैं।
फ़ोन बाइक राइट में
अब मैं एक बंदे को नॉक कर चुका हूँ, एक बंदा मेरे ख्याल से सांप बन के एम टू फोर नाइन पटका रहा है तो मैं पीछे से जाता हूँ। और ये बंदा एक खतरनाक सांप के साथ साथ एक अच्छा दोस्त भी था। मतलब मेरे ख्याल से जब भी मैंने ऐसे सांप देखे ना, ग्रोजा भैया, suppress UMP, M two four nine, भाई ये लोग उठते नहीं हैं, लेकिन ये भाई उठे और रिवाइव देने आया यार, और उसी चक्कर में भाई की पेटी भी बन चुकी है अभी तक।
आगे लेफ़्ट से।
और एक ये भाई हैं जो पता नहीं कितने देर से कहां पे लेटे पड़े थे और उठ के अभी आके अचानक से गोलियां पेल लें, है ना। तो देखो सबसे पहले मैं हीलिंग पोतता हूं, क्योंकि देखो यार अगर कोई और आ गया पेलने, क्योंकि भाई दो स्क्वाड लड़ रही थी, क्या पता कौन कहां से आ जाए। पबजी है यार, कुछ भी होता रहता है। तो हाँ हीलिंग पोतता हूँ और अपने भाई को रिवाइव करके अपन लोग यहाँ से निकल लेंगे। और यार एक और बात बतानी थी कि तुम्हारा भाई डेली रिहो टीवी पे लाइव स्ट्रीम करता है और वहां पे अभी चल रहा है पोको का गिव अवे कतई, मतलब ये वाला तो मैं ही कर रहा हूं, तो यार कोई गलत सीन होंगे नहीं। तो आपको क्या करना है, बस रिहो टीवी में फॉलो कर लेना है डेली रात के 9 बजे। अगर नेट ने धोखा नहीं दिया तो तुम्हारा भाई डेली स्ट्रीम करता है, साथ में खेलते हैं। और पोको के गिव अवे के लिए भाई कस्टम रूम चल रहे हैं, वहां पे आओ यार, पबजी तो खेलना है, क्या पता पोको जीत जाओ, दिक्कत किधर आ रही है। तो यार वहां पे फॉलो करना मत भूलना, लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी पोको की, पोको की नहीं रिहो टीवी की, रिहो टीवी की लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी, वहां से आप ज्वाइन करके फॉलो कर लेना भाई को यार। और डेली रात के 9 बजे से स्ट्रीम चालू करते तो आना मत भूलना यार, स्ट्रीम पे मजे करेंगे। कुछ भी पूछना हो या पोको के गिव अवे में हिस्सा लेना हो, आओ यार कस्टम रूम खेलो, और क्या पता आप फोन जीत जाओ, घर पे पहुंचाएंगे आपके। खैर उसके बाद अपन लोग आगे की साइड निकल गए हैं क्योंकि जोन इस तरफ बन रहा है। और यार जब भी जोन इस तरफ बनता है ना, मिलिट्री रैली की तरफ, यार किल कम मिलती है, क्योंकि सीन क्या होता है, कुछ बंदे इस ब्रिज से जाएंगे, कुछ बंदे उस ब्रिज से जाएंगे, कुछ बंदे तैर के जाते और कुछ यार जोन के शिकार हो जाते, तो हाँ किल बहुत कम हो जाती है ऐसा करते करते। खैर यहाँ पे मैं स्कोप वगैरह खोलता हूँ, देखता हूँ कि भाई कोई लेटा ना हो, है ना, वो जो ट्रक है, ट्रैक्टर है, उसके अंदर बंदे लेटे रहते कैंप करके, तो हाँ कोई दिखता नहीं, मैं आगे जाता हूँ, लेकिन उतने में ही एक गाड़ी दिखती है।
और पबजी में बिना मतलब के ठिलने का जो दुख होता है ना यार, बगैर किसी गलती के ठिलने का दुख यार वो अलग लेवल पे होता है। मतलब देखो, एक बंदा गाड़ी चला रहा है, ठीक है, उसके भैया कॉल आ गए, गत्ते खरीदने गया वो, यार नेट ने नशे दिया यार, जो भी सीन था भाई गाड़ी चलाना बंद कर देते हैं, है ना। मतलब भाई गाड़ी चला रहे होते हैं, यहाँ पे आके गाड़ी रुक जाती है भाई, और इनकी किस्मत इतनी बुरी कि यार उसी टाइम मैं सामने से आ रहा होता हूँ और यार मुझे गाड़ी दिखे वो भी रुकी हुई और गोली ने चला यार, ऐसा कभी होगा नहीं। तो इसके बगल में जो बंदा बैठा होता है यार वो फ्री फंड का ठिल जाता है। खैर अपने को क्या, अपनी तो किल और केडी बढ़ चुकी है। अब यहाँ पे एक सस्ता सा झाड़ी में एडजस्ट भी देखने को मिल जाता है। मतलब एक छोटी सी नकली सी झाड़ी होती है, बंदा उसके पीछे होता है, इधर उधर हिल रहा होता है, भैया सीधा सर पे चोट लगता है। तो हाँ, गलती से हेडशॉट लग चुका है, रस करने का टाइम आ चुका है।
पूरा एक
अब ये बंदा असल में नौ गो रखा होता है, तो यार इनका कोई ना कोई इधर जरूर जिंदा है, तो बस उसे ढूँढने की कोशिश चल रही है। और यहाँ पे पूरी स्क्वाड बैठी पड़ी होती है। मतलब यार देखो, इसीलिए किल नहीं मिलते, क्योंकि जब भी इधर जोन बनता है यार, घरों के नाम पे यहाँ पे मजाक होते हैं, है ना। छोटे छोटे दो ढाई घर पड़े होते भैया, एक सटोरी उनमें कद्दू कोई नहीं जाता। सब बोलते भैया हम तो ओपन में रहेंगे, और ओपन में कब कौन ठिल जाता है कद्दू पता भी नहीं लगता। लेकिन इस बार किस्मत सही थी, मतलब पहले ब्रिज के पार बंदे मिल गए और यहाँ पे टोटल चार बंदे मिल गए। तो हाँ, काम चलाओ किल हो चुकी है और तुम्हारे भाई को गाड़ियाँ दिखती है ऊपर, और गाड़ी है तो यार बंदे जरूर होंगे, क्योंकि जहाँ तक मुझे पता है वहाँ पे यार गाड़ी आती नहीं है, टपकती नहीं है गाड़ी। तो या तो पबजी के ही कुछ नशे होंगे या तो भैया बंदे बैठे पड़े वहाँ पे। और भाई लोग, अगर आपने अभी तक लाइक के बटन को पेला नहीं मेरी सस्ती स्नाइपिंग झाड़ी में एडजस्ट उडजस्ट के लिए, तो यार यही मौका है, यही टाइम है, पेल दो लाइक के बटन को। और यार वो जॉर्ज में हाथापाई जो की थी एम टू फोर थी भाई पे, तो यार उसके लिए भी पेल के रख दो लाइक के बटन को, नीला टैप कर दो। खैर यहाँ ऊपर बंदे होते हैं, क्योंकि यार गाड़ी है तो बंदे होंगे जरूर।
मैं पीछे देख लेता हूँ।
और ये बंदे ना मज़ाक में नहीं खेल रहे हैं। मतलब बिल्कुल कवर टू कवर दो चार बंदे ऊपर बैठे पड़े हैं, सबके सब मेरे को ही देख रहे हैं। तो देखो यार, फिर भी मूर्खता करके मैं पीक ज़रूर करूँगा। और हमारे भाई ए डब्ल्यू एम के सामने मिनी चौदह पटका रहे होते तो यार ऐसे कैसे चलेगा भैया? भैया को नॉक कर दिया, पेटी नहीं बनेगी क्योंकि यार जब किस्मत में कम किल लिखी हो तो कम ही किल होती है। और एक बंदा हरी झाड़ी या फिर गिल्ली सूट पहन के यार आगे पेड़ में चौड़ में आ चुका है। ठीक है, मैं उसके हरे पता नहीं क्या होता है वो, मेरे ख्याल से हाथ होता है, हाथ पे एक शॉट पेलता हूँ, उसके बाद नेट करता हूँ जो कि मुझे करना ही नहीं चाहिए। मैं सोच रहा हूँ अब से नेट उठाना ना छोड़ दूँ भाई, क्योंकि यार बंदे ठिलके ही नहीं देते। खैर एक नेट फेंका है तो देख लेते क्या होता है। और ये नेट फटता देखना यार, मैं मज़ाक नहीं कर रहा, मुझे शर्म टैप आ गई बिल्कुल। मतलब इतना सस्ता नेट कोई कैसे कर सकता है? सामने बंदा है, सीधा पेड़ के पीछे फेंकना है, लेकिन नेट मेरे इतने सस्ते हैं कि भाई हज़ारों मीटर आगे फेंक रखा है नेट। तो हाँ यार, बंदा अब भी ज़िंदा है और क्योंकि वो फंस चुका है तो अब वो पीछे भगने की कोशिश करता है बिल्कुल।
और भाग रहा है। अबे भाई।
और जैसा कि मैंने पहले ही बोला था यार, ये बंदे मज़ाक नहीं कर रहे भैया, हलवा नहीं चल रहा है यहाँ पे। ये लोग खेल रहे हैं कतई चिकन के लिए, बिल्कुल कवर टू कवर खेल रहे हैं। तो देखो उस बंदे पे हरी झाड़ी भी थी और बंदा यार पेड़ के पीछे से भगता है, तो पत्तों में एडजस्ट करने की कोशिश करता हूं मैं, जो कि नाकाम हो जाती है। खैर ऊपर बंदे बैठे पड़े हैं, अपने बगल में डीरॉप गिरा है, जिसको लूटने जाऊंगा तो सीधा पेटी बनेगी, वैसे लूटने की कोई जरूरत नहीं है। तो मैं घर चेंज कर ही रहा होता हूं कि इतने में फाइट भिड़ जाती है।
क्या करना चले?
अब देखो पहले गोली धीरे चलती है, ठीक है, मैं सोचता हूँ यार एक सांप मिल गया होगा इन्हें, उसके बाद भाई जो ही गोलियाँ पटकती हैं अलग लेवल पे होता है। तो मैं बोलता हूँ यार ये लोग इससे पहले कि एक दूसरे की पेटी धैड़ पेड़ बना दे और बस एक ही बंदा बचे, धैड़ पेड़ रस करते हैं हम। और आपको पता है यार जल्दबाजी का काम पेटी का, ठीक है, ये मैंने अपना ही सस्ता डायलॉग बनाया, लेकिन हाँ यही होता है।
कैसे?
और यार यहाँ पे तो मतलब मैं खुद नहीं समझ पा रहा हूं कि बहाना क्या दूं, है ना। मतलब जल्दबाजी का काम पेटी का, ये तो ठीक है, लेकिन एक और बहाना होना चाहिए यार, समझ नहीं आ रहा।
और जैसा कि मैं हमेशा बोलता हूँ यार, यहाँ पे किल कम मिलती है। ठीक है, जब भी इधर जोन बनता है यार, कुछ ना कुछ गलत होता है, किल भैया ऐसे बंदे टिल जाते हैं। ओपन में सब होते भाई, एक दूसरे को पेल के रख देते हैं और हम इधर उधर गाड़ी घुमाते रह जाते हैं। खैर, एक आखिरी बंदा बचा है, वो उधर की साइड भगाए तो क्या करेगा वो यार, सांप बन जाएगा। और भाई लोग, मुझे ये बताना जरूर कमेंट करके कि यहाँ पे मैं नॉक क्यों हुआ। मतलब सही है, बंदे ने बढ़िया एकेएम चलाई, लेकिन फिर भी आपको क्या लगता है कि मुझे क्या बहाना देना चाहिए यहाँ पे? मतलब देखो, मुझे थोड़ी देर के लिए दिखता है बंदा, उसके बाद वो गायब हो जाता है, लेकिन भाई की सारी गोलियाँ मेरे पे बराबर लगती हैं। तो हाँ यार, कमेंट जरूर करना ताकि अगली बार जब मैं नॉक हूँ तो यार एक बहाना बना सकूँ, है ना। नॉक पेटी जो भी बनेगी यार, बहाना जरूर लिखना कमेंट में, ताकि अगली बार जब मैं नॉक या मेरी पेटी बने तो मैं एक बढ़िया सा धड़ पेड़ बहाना दे सकूँ। खैर, यहाँ पे एक ही बंदा जिंदा है और वो लेट रखा है मेरे सामने।
लेफ़्ट आ गया वो।
अब यार आपने वो डायलॉग जरूर सुना होगा कि भाई सांप जल गया लेकिन बल नहीं गया। ठीक है, ये चोरी का डायलॉग है, असली डायलॉग था रस्सी जल गई लेकिन बल नहीं गया। लेकिन सांप यहाँ पे मैं जला देता हूं, सांप को मेरे सामने लेटा होता है। भाई क्या करते हैं, उठते हैं, उठने के बाद तीन कदम पीछे जाते हैं और फिर से धड़ पैड़ फिर से सांप बन जाते हैं। मतलब बढ़िया यार, मतलब सांप भाई एक बार का सांप हमेशा का सांप। और ये भी एक चोरी का डायलॉग है। खैर डायलॉग वगैरह छोड़ो भाई लोग यार, आज के वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। देखो यार बाईस ही किलो हो पाए, लेकिन सही है यार, कम से कम कुछ तो हुआ, चिकन चुकन तो हुआ। और उसके लिए यार बहाना जरूर बताना मुझे कि भाई ये ये पत्थर वाला बंदा कैसे नॉक कर गया यार, बहाना जरूर बताना कमेंट में, मजा आ जाए। और बहुत ही जल्द एक धैड़ पैड़ खतरनाक वीडियो आने वाली है। मतलब यार देखो, सांप का चक्कर मौत से टक्कर तो चलता रहता है, लेकिन भैया जब सामने हैकर आता है ना, जो सीधा सर पे गोलियाँ पेल रहा हो, एक के बाद एक नॉक करे जा रहा हो यार, तब ज्यादा गलत सीन होते हैं। वो गलत सीन अलग लेवल पे होते हैं, लेकिन हाँ तुम्हारे भाई की लड़ाई होती है और भाई क्या ही पेटी बनाई है उसकी। तो यार अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि वो वीडियो बहुत ही जल्द आने वाली है, है ना। जितना जल्द हो सके उतना जल्द डाल दूँगा मैं, तैयार है ना यार, मजे आने वाले हैं। और उसमें यार कम किल नहीं होंगे, धड़ पैड तीस किल कर रखे तुम्हारे भाई ने, तो हाँ यार गलत सीन उसमें भी दबा के हैं। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए।